जी अस्सलाम वालेकुम and you are watching Mughals Art of Cooking. कैसे हैं सब फ्रेंड्स? जी तो आज हमारे किचन में बनने जा रहा है मज़ेदार सा टेस्टी सा बिल्कुल अपने देसी पाकिस्तानी स्टाइल का aloo gosht और बिल्कुल सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस हेल्दी वेल्दी सी रेसिपी को बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, let's start. जी तो सबसे पहले इसके इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन कीजिए। ये मैंने लिया है मटन और साथ में हमें चाहिए इसके पोटैटोज़, उसके साथ हमें चाहिए टमाटो प्यूरे, योगर्ट चाहिए हमें और स्पाइसेस में चाहिए रेड चिली पाउडर, सॉल्ट चाहिए, टर्मरिक पाउडर चाहिए हमें, इलायची पाउडर जिसे मैंने क्रश कर लिया था, गरम मसाला, all spices powder, cumin powder, coriander powder, उसके साथ जुलियन कटिंग किया हुआ जिंजर, ग्रीन चिली, सिलेंट्रो, कोरिएंडर, साथ में जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो ये थे इंग्रेडिएंट्स। स्टार्ट करते हैं प्रोसेसिंग। तो मैंने ऑयल डाल दिया पैन में, उसमें मैंने डाल दिया ginger garlic paste. Stir fry करने के बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे अनियन पेस्ट और इसे भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे तकरीबन थ्री टू फोर मिनट्स के लिए, ताकि सब चीज़ें अच्छे से जो है वो कुक हो जाए। इसके अंदर डालेंगे टर्मरिक पाउडर अच्छे से कलर को इन्हेंस करने के लिए। साथ ही इसमें हम पोटैटोज़ ऐड कर देंगे जिसे मैंने पील ऑफ करके थोड़ा सा मोटे स्टाइल का जो है वो मैंने कटिंग कर लिया। उसके साथ मटन डाल दिया इसके अंदर। अब सब चीज़ों को हमने इक्वली फ्राई करते जाना है, कुक करते जाना है। मटन का कलर चेंज हो चुका है और इसे कुक करते हुए तकरीबन मुझे फाइव टू सिक्स मिनट्स हो चुके हैं। इसके अंदर मैं डालूँगी इलायची पाउडर, उसके साथ डालेंगे हम रेड चिली पाउडर, साथ में हम इसमें ऐड कर, कर देंगे नमक और उसके साथ इसके अंदर हम डालेंगे बाकी के स्पाइसेस, वो हम लुब्रिकेशन के लिए यूज़ करेंगे। जुलियन कटिंग किया हुआ जिंजर इसमें मैंने डाल दिया है। अच्छे से मिक्सअप कर लीजिएगा। अब अब स्पाइसेस के साथ ही हमने इसे इसी तरह से कुक करते जाना है। बहुत अच्छी तरह से आपने इसकी भुनाई करनी है ताकि स्पाइसेस जो हैं वो मटन में अच्छी तरह से मर्ज हो जाए। उसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे टमाटो पेस्ट और प्यूरे ऐड करने के बाद आपने फिर अगेन इसे अच्छे से मिक्सअप करना है। अब टमाटो प्यूरे के साथ हमने इसे इसी तरह से टेंडर करते जाना है, क्योंकि जितना ज़्यादा हम इसे इस तरह से फ्राई करेंगे इसके अंदर से स्मेल जो आती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और मटन जो है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और लजीज बनेगा। तो ये देखिए इसे कुक करते हुए तकरीबन मुझे थर्टीन टू फोर्टीन मिनट्स हो चुकी हैं और आप देख रहे हैं कि इसका कलर किस तरह से इन्हेंस होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही सरफेस पे ऑयल आना स्टार्ट होगा इसके अंदर हम ऐड कर देंगे योगर्ट। तो इसी तरह से आपने भी इसे कुक करना है। तो ये देखिए जी ऑयल जो है वो सरफेस पे आना स्टार्ट हो चुका था, अच्छे से मटन जो है वो टेंडर होना स्टार्ट हो चुका था, कुक हो चुका था। इसमें मैंने योगर्ट ऐड कर दिया है। योगर्ट डालने के बाद थोड़े से वाटर कंसिस्टेंसी इसके अंदर इंक्रीज़ होगी, जिसे हमने अगेन ड्राई करना है। योगर्ट के साथ भी हमने मटन को इसी तरह से कुक करते जाना है। और आप कलर देखें इसका कितना यमी कलर आ रहा है। बहुत ही हेल्दी वेल्दी रेसिपी होती है और हमारे देसी पाकिस्तानी स्टाइल में तो इसे मैंने बनाया और ये और भी ज़्यादा मज़ेदार होगा। इसे आप राइस के साथ भी खा सकती हैं, इसे आप नान तंदूरी रोटी के साथ भी। तो मटन अच्छे से मैंने टेंडर कर लिया था, कुक कर लिया था। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे पानी और अब हमने जस्ट इसे अच्छे से टेंडर करना है। उसके लिए पानी हमें रिक्वायर्ड होगा। तकरीबन मैंने दो ग्लास इसके अंदर ऐड किए हैं और इसे हम तकरीबन थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स के लिए इसी तरह से कुक होने देंगे। अगर पानी की ज़रूरत पड़े तो आप इसमें नेक्स्ट भी ऐड कर सकती हैं। इसे मैं कवर कर दूंगी और इसे हम दरमियान में ग्रेजुअली मिक्स करते हुए जो है वो अच्छे से कुक कर लेंगे। तकरीबन thirty five to forty minutes भी लग सकते हैं। तो ये देखिए जी, मटन हमारा आफ्टर थर्टी फाइव मिनट्स रेडी हो चुका है। क्योंकि ये बिल्कुल फ्रेश था इसीलिए जल्दी जो है ये टेंडर हो गया, कुक हो गया। आप ग्रेवी जो है वो अपने अकॉर्डिंगली आप इसे रख सकते हैं। अगर ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा, बट मेरे अकॉर्डिंगली ये बिल्कुल परफेक्ट है। थ्री टू फोर मिनट्स के लिए इसे मैंने कवर कर दिया ताकि इसकी थोड़ी सी ग्रेवी जो है वो ठीक हो जाए। इसमें हम डालेंगे लुब्रिकेशन के लिए गरम मसाला, साथ में ऐड कर देंगे क्यूमिन पाउडर, उसके साथ इसमें ऐड करेंगे सूखा धनिया पाउडर और साथ में ग्रीन चिली ऐड कीजिएगा, साथ में इसमें सिलेंट्रो ऐड कर देंगे, कोरिएंडर। सब चीज़ों को ऐड करने के बाद आपने इसे एक से दो मिनट के लिए बहुत स्लो फ्लेम पे इसी तरह से स्टीम होने देना है, जिससे इसका कलर भी आ जाएगा और ऑयल भी जो है सरफेस पे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखिए जी, हमारा aloo gosht बिल्कुल रेडी हो चुका था और ये देखिए इसका कलर देखिए, इसे मैंने इस तरह से सर्व कर दिया है और अच्छे से प्लेटर के अंदर आप इसे सर्व करें, बिल्कुल टिपिकल स्टाइल का। इसके साथ मैंने बटर गार्लिक नान बनाए थे जिसकी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। तो बनाइएगा इस कॉम्बो को, इसे वाइट राइस के साथ भी और नान के साथ भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है, क्योंकि इसकी जो ग्रेवी है, इसका जो शोरबा है वो नान और राइस के साथ और ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार हो जाता है। तो ये थी आज की हमारी मज़ेदार सी रेसिपी, और रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो हम मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टिल then अल्लाह निगहबान।